हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं vocab by Sp Bakshi. Friends, पिछले लेक्चर में हमने वर्ड 20 तक डिस्कस कर लिए थे, आज हम डिस्कस करेंगे वर्ड 21 टू 30। तो चलिए फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। हाँ फ्रेंड्स, लेसन बड़ा, आज का जो लेक्चर है बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक एक पॉइंट को बड़े ध्यान से समझिएगा, पूरे लेक्चर को आप, अ, कंप्लीट वॉच करिएगा। तो चलिए, पहला जो वर्ड है वो है friends allege, A double L E G E, allege. और ये जो वर्ड है फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा अगर आप न्यूज़पेपर को वॉच करो, न्यूज़पेपर को रीड करो, तो सबसे ज़्यादा ये वर्ड हमें वहाँ मिलता है। और इस अलेज का जो मतलब होता है वो होता है बिना सबूत के आरोप लगा देना। किसी पे भी हमने आरोप लगा दिया, और कैसा आरोप? बिना सबूत के, यानी चार्ज विदाउट प्रूफ, अलेज। और ये वर्ब है अलेज, यानी आरोप लगाना और बिना सबूत के। क्लियर है friends? You can say charge without proof. Clear? यानी हम कह सकते हैं the public alleged that he died of starvation, कि पब्लिक ने अलेज लगा दिया, पब्लिक ने एक आरोप लगा दिया कि उसकी तो भूख से मौत हो गई है। Clear friends? The public alleged that he died of starvation. Clear हो गया sentence? The public alleged that he had died of starvation, कि पब्लिक ने आरोप लगा दिया कि भूख से उसकी मौत हो गई है। He was alleged of theft. He was alleged of theft, कि यानी उस पर कैसा आरोप लगा, चोरी का आरोप लग गया उस पर। क्लियर? और कैसे? बिना किसी सबूत के। नेक्स्ट वर्ड है friends acme.
और जो एक्मे है ये नाउन है, और इस एक्मे का मतलब होता है चोटी, चरम या पराकाष्ठा। एक्मे यानी चोटी, जिसको हम कह देते हैं pinnacle, height, apex. Clear friends, top, ये सब इसके सिनोनिम हैं। चोटी, चरम या पराकाष्ठा। क्लियर हुआ पॉइंट? चोटी, चरम या पराकाष्ठा, टॉप, पिनेकल, एपेक्स। एग्जाम्पल भी लिख, ओ, सिनोनिम भी लिख देते हैं। पिनेकल बहुत अच्छा वर्ड लगता है, पिनेकल। क्लियर फ्रेंड्स, यानी he is at the acme of his career, कि वह इस समय अपने करियर की पराकाष्ठा पर है, अपने करियर के चरम पर है, तो हम कह सकते हैं acme of his career. Clear friends, acme of his career. अब अगर एक्मे की बात कर रहे हैं तो इसका एक अपोजिट भी है और वो है फ्रेंड्स नेडिया। नेडिया, एक तो इसको आप नादिर ना पढ़ें, ये क्या है फ्रेंड्स, नेडिया। तो नेडिया का मतलब होता है, चलिए प्रोनाउंसिएशन भी लिख दूं, nadir. Clear friends, R silent होता है you know. तो इस नेडिया का जो मतलब होता है वो होता है फ्रेंड्स निम्न स्तर पर, चूंकि एपेक्स है या एक्मे है वो तो ऊपर हो गया, चोटी हो गई, और ये हो गया नेक में, इसको हम कह सकते हैं निम्न स्तर पर। एक्मे ऑफ his career, अपने करियर की बिल्कुल निम्न स्तर पर है। और आप कह सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में गर्त में, जिसे हम कहते हैं गर्त, गर्त में, यानी इसकी हिंदी की बात करें तो निम्न स्तर पर या गर्त में। क्लियर है फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड आता है एनालॉजी। एनालॉजी, एनालॉजी क्या होती है? सिमिलरिटी, यानी जिसको हम कह सकते हैं सादृश्यता। जब कोई चीज़ें सिमिलर दिखाई देते हैं वहाँ हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं। We can say analogy between the two religions, यानी दो धर्मों में अगर समानता दिख रही है, या you we can say compare these two subjects for the sake of anomaly, यानी इन दो सब्जेक्ट्स को आप कंपेयर कर लो, देख लो इनमें क्या समानता है। Compare the two topics. Clear friends? तो एनालॉजी, और ये टू वर्ड्स हुए थे हमारे twenty one, twenty three, twenty word twenty two, ये होगा twenty three. Clear friends? Analogy.
और ये पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगी, इसकी एडजेक्टिव होगा कि नाउन होगा? वाई देख के समझ गए होंगे ये नाउन होना चाहिए वर्ड। तो एनालॉजी यानी सिमिलरिटी और you can say सादृश्यता, सिमिलरिटी। क्लियर हुई बात फ्रेंड्स? तो एग्जाम्पल बन जाता है analogy between the two religions, two religions. Clear, यानी दो धर्मों के बीच समानता। Compare two subjects for the sake of analogy, compare two subjects for the sake of analogy. Clear हुआ बात फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड है appraise, A double P R A I S E, appraise. Appraise होता है फ्रेंड्स मूल्यांकन करना या कीमत का आकलन करना। अप्रेज हम कई बार कह देते हैं अप्रेज द डायमंड, इस जरा डायमंड की कीमत तो बताओ, appraise the diamond. Appraise the damage, जो नुकसान हुआ है उस एक सर्वे गवर्नमेंट करा देती है, भाई कहीं बाढ़ आ गई, कहीं, अ, सूखा पड़ गया, जरा यहाँ जो डैमेज हुआ है, जो नुकसान हुआ है उसका आप क्या कराओ, appraise. Clear. Appraise the efforts, हम कह रहे हैं हम जो परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं, we should appraise the efforts, कि हमें जो एफर्ट्स हैं हमारे उनका भी मूल्यांकन कर लेना चाहिए कि हम कितनी तैयारी कर रहे हैं, कितनी नहीं कर रहे हैं। क्लियर फ्रेंड्स? अगर वर्ड की नेचर की बात करें तो ये है फ्रेंड्स वर्ब अप्रेज, यानी मूल्यांकन करना और you can say आकलन करना। बात क्लियर है फ्रेंड्स? आकलन करना किसका, कीमत का आकलन करना। Appraise the efforts, appraise the efforts, you can say appraise the diamond, यानी इस डायमंड की कीमत का आकलन कर दो। अप्रेज द डैमेज, नुकसान का आकलन करना। क्लियर हो गया? दो तीन एग्जाम्पल हो गए, लर्न हो गए होंगे। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स एलोकेट। और एलोकेट वर्ड को देख के हमें क्या पता लग रहा है कि ये नाउन होगा कि वर्ब होगा। ये है फ्रेंड्स वर्ब, एलोकेट। और एलोकेट का मतलब होता है निर्धारित करना या आवंटन करना। किसका आवंटन करना? फंड का। ये जो वर्ड होता है ये अक्सर फंड के लिए यूज होता है, एलोकेट यानी फंड का आवंटन करना। और दूसरा आवंटन के साथ साथ हम कह सकते हैं निर्धारित करना। क्लियर फ्रेंड्स, आवंटन करना या निर्धारित करना। और हम कह सकते हैं निर्धारण करना, निर्धारण भी हो सकता है, निर्धारण करना, निर्धारित करना। और इससे ये तो वर्ब है, इससे एक नाउन भी बन जाती है, वो बन जाती है एलोकेशन। एलोकेशन यानी आवंटन। क्लियर फ्रेंड्स, और ये वर्ड क्या है? ये है नाउन, आवंटन। जैसे CM allocated a huge fund for the support of flood victim. Clear friends, एक एग्जांपल हम लिख लेते हैं, the CM allocated a huge sum for the flood victim. Flood victims. Clear हो गया, एलोकेटेड। और you can say allocate your time according to your topics. यहाँ भी हम यूज कर सकते हैं इस वर्ड को। क्या हमने कहा भाई एग्जाम आने वाला है तो आपने जो अपना टाइम है उसको आप एलोकेट कर लो, अपने जो टॉपिक्स हैं उनके अकॉर्डिंग आप निर्धारित कर लो कि इस टॉपिक को कितना टाइम आपको देना है। तो allocate your time according to your topics. Clear है फ्रेंड्स, ये भी एग्जाम्पल हम ले सकते हैं इसका। चलिए लिख दूं इसको भी, allocate your time according to your topics. Clear friends, तो चलिए नोट डाउन। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास, वो है अडेज। अडेज क्या होता है? अडेज कहते हैं फ्रेंड्स किसी प्रोवर्ब को, किसी कहावत को, जिसको आप कह सकते हैं अ वाइज सेइंग, एक बुद्धिमानी से भरी हुई जो कहावत होती है उसको हम कहते हैं अडेज। Clear friends, adage. और क्या होना चाहिए ये वर्ड? ये नाउन है। क्लियर फ्रेंड्स? यानी प्रोवर्ब और you can say wise saying, यानी कोई कहावत। Clear friends? An old adage, एक पुरानी कहावत, out of sight out of mind. An old adage, out of sight out of mind. Clear? यानी पुरानी कहावत है कि अगर नज़र से दूर हुआ तो कोई चीज़ फिर दिमाग से भी दूर हो जाती है। क्लियर? यानी सिंपल सी बात है, ये कहावत है तो सही कही होगी फ्रेंड्स। हम जो लर्न कर रहे हैं, नज़र से दूर हुआ, बुक बंद हुई तो ऐसा लगता है कि दिमाग से ये सब दूर हो गया। क्लियर? तो इसलिए best remedy to learn is to revise. अगर हम रिवाइज करते रहे, रिवीजन करते रहे, तो वही एक ऐसी रेमेडी है, एक ऐसी रामबाण औषधि है जो हमें किसी भी बात को लर्न करने के लिए यूजफुल होती है। क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट वर्ड आता है यहाँ जो डिस्कस किया है बख्शी साहब ने, वो है एडवर्सिटी। और एडवर्सिटी मैं पहले भी डिस्कस करवा चुका हूँ अभी आपको। और देखिए I T Y आ गया तो यानी ये जो वर्ड है ये क्या है? नाउन है, एडवर्सिटी। और एडवर्सिटी क्या होती है? पॉवर्टी होती है, मिसफॉर्च्यून होता है, यानी विपत्ति होती है, गरीबी होती है, कंगाली होती है, पॉवर्टी और मिसफॉर्च्यून यानी विपत्ति, गरीबी और कंगाली। क्लियर फ्रेंड्स? विपत्ति, गरीबी और कंगाली। We can say she overcame many adversities. She adversities. Clear हुआ फ्रेंड्स कि उसने बहुत सारी जो कंगाली थी, बहुत सारी जो विपत्ति थी, उस पर विजय प्राप्त कर ली। He turned adversity into opportunity, कि उस पर विपत्ति आई लेकिन उसने उस विपत्ति को किस में बदल दिया? उसने अपॉर्चुनिटी में बदल दिया। He turned the adversity into अपॉर्चुनिटी। Clear friends? अब देखिए एडवर्सिटी को अपॉर्चुनिटी में कैसे बदल दिया। चाइना आया, कोरोना वायरस आया, कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में तहस नहस मचा दी। पूरी दुनिया एक ऐसे दौर से गुजर रही थी जो फाइनेंस का दौर था और साथ साथ जो वहाँ टॉल्स थे, जो हानि हो रही थी लोगों की डेथ से, वो हो रही थी। लेकिन चाइना ने इसमें भी पैसा कमा लिया। कोरोना वायरस आया, उसके बाद उसने मास्क बेचने शुरू कर दिए, ग्लव्स बेचने शुरू कर दिए, दूसरे सर्जिकल आइटम बेचने शुरू कर दिए। तो उसने जो महामारी थी ये इस पर, इसको भी क्या बदल दिया, किस में बदल दिया, एडवर्सिटी को भी उसने एक अपॉर्चुनिटी में बदल दिया। Clear friends? Next word है फ्रेंड्स एफ्लुएंस। एफ्लुएंस, एफ्लुएंस क्या होता है फ्रेंड्स? एफ्लुएंस होता है अमीरी, और ये वर्ड क्या होना चाहिए, नाउन, अमीरी। अमीरी को हम कहते हैं एफ्लुएंस, और you can say wealth या अबंडेंस, अबंडेंस और वेल्थ। क्लियर फ्रेंड्स? तो अबंडेंस और वेल्थ क्या हो गई, अमीरी हो गई, यानी एफ्लुएंस हो गई। Designer clothes are a sign of affluence. अगर कोई व्यक्ति डिजाइनर क्लोथ्स पहन के घूम रहा है तो हम कह सकते हैं वो कैसा है, वो एक साइन है एफ्लुएंस का, यानी वो संपत्ति का, यानी वो अमीरी का एक एक साइन है, एक चिन्ह है। Clear friends? Designer clothes are a sign of affluence. बात क्लियर है फ्रेंड्स? और जब एफ्लुएंस की बात हो रही है तो इससे एक वर्ड बन जाता है एफ्लुएंट, और एफ्लुएंट क्या हो जाता है, अमीर हो जाता है। एफ्लुएंट यानी अमीर। और अमीर की और धनी की बात करें तो वो क्या वर्ड होगा, वो होगा फ्रेंड्स एडजेक्टिव, यानी धनी, और आप कह सकते हैं अमीर। बात क्लियर फ्रेंड्स? और दूसरा वर्ड है यहाँ वेल्थ है, तो यहाँ वेल्थ से बन सकता है, क्या बन सकता है, वेल्दी। अब हम कह सकते हैं, अगर हमें एग्जाम्पल लेना पड़े तो हम ये भी कह सकते हैं एफ्लुएंट सोसाइटी, कोई ऐसा समाज जो क्या है, मीन्स धनी है, रिच है, तो रिच सोसाइटी को आप क्या कह सकते हैं, एफ्लुएंट सोसाइटी, यानी धनी, धनी समाज या धनी वर्ग। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? और किसी व्यक्ति के लिए अगर हमें कहना है तो हम ये भी कह सकते हैं एफ्लुएंट पर्सन, यानी धनी व्यक्ति। मुकेश अंबानी है, एक कैसा है, एफ्लुएंट पर्सन है। क्लियर फ्रेंड्स, तो चलिए नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड है एम्पल। और जो एम्पल होता है, एम्पल का मतलब होता है प्रचुर, यानी अबंडेंट, यानी प्लेंटीफुल। क्लियर? और ये वर्ड क्या होगा फ्रेंड्स, एडजेक्टिव होगा, अबंडेंट और plentiful. Clear friends, abundant and plentiful यानी प्रचुर। अब हम कह सकते हैं India has ample stock of weapons, कि भारत में जो वेपन्स का एक एम्पल स्टॉक है, यानी एक प्रचुर भंडार में हमारे पास वेपन्स हैं, ample stock of weapons. Clear हो गया। और हम ये भी कह सकते हैं ample supply of consumer goods, ample supply of consumer goods की जो हमारे पास कंज्यूमर गुड्स हैं, जो उपभोक्ता सामग्री है, उसकी हमारे पास एम्पल सप्लाई है, मीन्स प्रचुर मात्रा में हमारे पास उसकी सप्लाई है, आपूर्ति है। और फ्रेंड्स ये जो वर्ड है एम्पल, ये जो चेयर अगर कोई होती है बड़ी और कंफर्टेबल चेयर होती है, उसके लिए भी हम एम्पल चेयर यूज करते हैं, यानी एम्पल चेयर बड़ी और आरामदायक कुर्सी के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, ample chair. Clear friends, word clear हो गया। लास्ट वर्ड है यहाँ जो थर्टीथ वर्ड है वो है फ्रेंड्स एब्जॉर्ब। और एब्जॉर्ब का मतलब, एब्जॉर्ब क्या है फ्रेंड्स, ये वर्ब होनी चाहिए। देखिए समझ रहे हैं क्यों होनी चाहिए, वर्ड की नेचर आप धीमे धीरे समझ जाएंगे कि कोई वर्ड क्या होगा। देखिए जो एब्जॉर्ब होता है, एब्जॉर्ब का मतलब होता है छुटकारा पाना या पाप मुक्त करना, एक्सोनिरेट, एक दूसरा सिनोनिम भी आता है इसका, एक्सोनिरेट यानी पाप मुक्त करना, और आप कह सकते हैं छुटकारा पाना। छुटकारा पाना या पाप मुक्त करना, एक्सोनिरेट या absolve. Clear friends? Absolve from the charge of murder, he was absolved from the charge of murder, कि उसको मर्डर के चार्ज से उसने छुटकारा पा लिया। एब्जॉल्व फ्रॉम सिन यानी पाप से छुटकारा पाना। तो लिख लेते हैं, he was absolved from the charge of murder. Clear? यानी पाप से, सॉरी, जो मर्डर का चार्ज है उससे छुटकारा। और एब्जॉल्व फ्रॉम सिन यानी पाप से छुटकारा। क्लियर हुआ? तो फ्रेंड्स I hope ये जो वर्ड्स हम डिस्कस कर रहे हैं इनको आप बड़े इंटरेस्टिंग वे में आपको ये, अ, समझ आ रहे होंगे। लेक्चर कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, फ्रेंड्स को सब, सब, अ, शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल और लाइक बटन दबाना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.